मैंने कहा पानी में भैसा तो क्या हाथी भी सेफ नहीं है क्योंकि पानी का ये शिकारी दानव किसी से नहीं डरता और हाथी जैसे बड़े जानवर पर भी हमला करने में जरा भी नहीं हिचकिचाता वो इतना तो समझता है कि हाथी के शरीर का सबसे कमजोर अंग उसकी सून्ड और इसलिए वह उसी पर हमला करता है और ज्यादा तर हाथी के बच्चों पर घात लगाता है बट हाथी से पंगा लेना इतना भी आसान काम नहीं है ऐसे में कभी कभी मगरमच के दाव उल्टे पड़ जाते हैं और वह अपनी बेज़ती करवा बैठता है अब यही पर देख जब इस मगरमच ने हाथी की सून पर हमला बोला तो हाथी ने सून से ही उसे उठा उठा कर पटक दिया